आगरा में कुल 90 नाले हैं जो यमुना नदी में गिर रहे हैं, जिनमें से आठ नाले तो टेप्ड हो गए हैं, अन्य तेईस नालों को टैप करने की योजना पर जल निगम कार्य कर रहा है। शेष बचे नालों का पानी यमुना को गंदा न करे, इसके लिए मंडलायुक्त ने जल्द ही डीपीआर बनाने के आदेश जारी किए हैं। मंडलायुक्त रितु माहेश्वरी यमुना के घाटों के साथ ही यमुना की सफाई का निरीक्षण करने भी निकली थी।
मंडलायुक्त रितु माहेश्वरी ने बुधवार दोपहर सभी अधिकारियों के साथ यमुना किनारा का निरीक्षण किया। मंडलायुक्त ने सबसे पहले यमुना व्यू पॉइंट आरती स्थल का जायजा लिया। उसके बाद वे हाथीघाट पहुँची, जहाँ उन्होंने मूर्ति विसर्जन की व्यवस्था को सुदृढ़ करने के निर्देश अधिकारियों को दिए। मंडलायुक्त रितु माहेश्वरी ने उसके बाद ताज के पार्श्व में दशहरा घाट की व्यवस्थाएँ भी देखी। उन्होंने अधिकारियों से यमुना के घाटों को विकसित करने के साथ ही सफाई व्यवस्था दुरुस्त करने के भी निर्देश दिए। उन्होंने यमुना की सफाई और यमुना में गिर रहे नालों की स्थिति भी देखी।
आज के इंस्पेक्शन का मुख्य उद्देश्य ये है कि यमुना की साफ सफाई कैसे सुनिश्चित की जाए और कहीं घाट कैसे डेवलप किया जाए। कुछ कुछ जगह पे आरती भी रोज़ाना होती है और कुछ घाट हैं जहाँ से विसर्जन होता है, तो उनका कैसे विकास किया जाए जिससे पर्यावरण भी संरक्षित रहे। साथ ही जो मुख्य कंसर्न है कि यमुना नदी की साफ सफाई, drains की टैपिंग कैसे हो, तो उसी उद्देश्य से यहाँ पे आज रूट का भ्रमण किया गया है। बाकी अधिकारियों के साथ बैठ के जो कार्य योजना है उस पर चर्चा करेंगे।
इस निरीक्षण के बाद मंडलायुक्त ने कमिश्नरी के लघु सभागार में अधिकारियों के साथ बैठक की। उन्होंने यमुना सफाई के लिए पहले कृषि विभाग और फिर जल निगम अधिकारियों से बात की। जल निगम अधिकारियों ने मंडलायुक्त को बताया कि आगरा में इस समय नब्बे नाले हैं, जिनमें से उन्यासी नाले यमुना में गिर रहे हैं। करीब 280 एमएलडी नाले का पानी यमुना को मैली कर रहा है। आठ नाले आंशिक तौर पर टेप किए गए हैं, जबकि 33 अन्य नालों को विभिन्न जगहों पर बन रहे एसटीपी से जोड़ा जा रहा है। मंडलायुक्त ने अधिकारियों को निर्देशित किया कि बचे हुए अन्य अड़तीस नालों को टेप करने की डीपीआर भी वे तैयार करें, जिससे यमुना को साफ और निर्मल रखा जा सके। उन्होंने डूब क्षेत्र में कोई भी नया निर्माण नहीं होने के निर्देश भी अधिकारियों को दिए। एक और हर कोई रक्षाबंधन का त्यौहार मनाने में व्यस्त है, वहीं मंडलायुक्त सभी अधिकारियों के साथ सभी रूट का दौरा कर रही हैं। उन्होंने यमुना किनारा मार्ग देखा, यमुना आरती स्थल देखा, हाथीघाट देखा। उसके बाद वे पुरानी मंडी चौराहा होते हुए सीधे ताज महल पहुँची और वहाँ ताज के पार्श्व में दशहरा घाट मंडलायुक्त ने देखा और यमुना की सफाई, यमुना में जो नाले टैपिंग हो रहे हैं उन सभी को देखा और अधिकारियों को ये निर्देशित किया है कि जो टीटीजेड की गाइडलाइंस हैं, सुप्रीम कोर्ट की जो गाइडलाइंस हैं, उत्तर प्रदेश सरकार की जो गाइडलाइंस हैं, उनके अनुरूप कार्य करें। अगर इन कार्यों में कोई ढिलाई बरती जाती है तो वे कार्रवाई करेंगी। ताजमहल रोड से अपने साथी अनूप के साथ विजय बघेल, Sea News Agra.